आज दसेरा है लोग राम को भी याद कर रहे हैं और रावन को भी याद कर रहे हैं बलकि रावन को ज़्यादा याद कर रहे हैं जो सब के परंपिता है राम उनसे यदि हमारा बुद्धियोग लग जाए तो हमारा कल्यान हो जाएगा राम ने हमें जीवन के सभी मुल्यों का सच्चा ज्यान दिया प्रेक्टिकल करके इसलिए उमर्यादा पुर्शुत्तम खेलाए हम उनके जीवन से आज कुछ प्रेरणा लें कोई भी एक अच्छी बात उनके जीवन से सीख लें कैसे वो आज्याकारी थे बड़ों का सम्मान करते थे खुदमाहान होते संपूर्ण ज्यानी होते भी ये दिखाते नहीं थे के मुझे सब कुछ गयात है संपूर्ण निरहिंकारी, क्रोध मुक्त, बहुत शालीन, नम्रचित, बहुत वीर, कूट नितिग्ये हम उनसे कुछ सीखते हैं तो आज रावन देहन भी होगा इसको विजय दस में भी कहते हैं रावन वस्तो में दस विकारों का प्रतीक है पांच विकार इस्तरी के पांच पुरुसके प्रवर्ती में रहते मनुस्ष जब इन विकारों पर विजय प्राप्त कर लेता है तो ये उसके लिए सच्ची विजय होती है, दस विकारों पर विजय, विजय की जयजय कार उसके अंदर होने लगती है देखे रावन को बहुत वो दिमान भी दिखाया, चारो वेदों का गया था, बहुत बड़ा से वक्त परन्तु असूर कहा गया उसको, क्योंकि उसमें मनोविकार बहुत दिखाये गये, बहुत एंकार और क्रोध दिखाया गया है लाल साइं बहुत दिखायी गई है, हम भी अधि बहुत बड़े विद्वान बन जाएं, बहुत एजुकेटिड हो जाएं, लेकिन हम एंकार को न छोड़ पाएं क्रोध पर हमारा विजय न हो, नम्रता हमारा स्रंगार न बने, तो हम कोई अच्छे मानव नहीं बन सकते इसलिए आज हमें इन दसो विकारों पर, जो पाँच विकार पुरुस में हैं, उन पर विजय प्राप्त करनी है दस विकारों की भी हम गिंती कर सकते हैं, जो हर मनुस में है, काम, क्रोध, लोब, मोहिंकार, पाँच विकारों के साथ इर्शाद्वेश, नफरत, नफरत और घर्णा, वैर भाव, आलस और अलबेलापन ये दस विकार मनुस के माहनसत्रू हैं, तो आज जब रावन डहन हो, आप विचार करना, हम बाहर के रावन को तो जला रहे हैं लेकिन हमारे अंदर जो रावन बैठा है, उसको भी तो जलाना है, बहुत अच्छी कता आई थी, जब रावन को जलाने जा रहे हैं, तो लोग ही जलाते हैं, कोई पंडित जलाएगा, कोई भक्त जलाएगा, या समीति का अध्यक्स जलाएगा, तो रावन पूछ रहा है, बहुत तुम ये तो बताओ, मैं तो रावन हूँ, पर तुम में से राम कोन है, जो मुझे जलाएगा आज, तो क्या आज के इस रेष दिवस पर हम राम जैसा बनने का संकल्प लेंगे, क्योंकि रावन तो घर घर में आ गया है, हम सब को राम समान बनना होगा, तब हम बनने की लंका भी जल जाएगी, यानि हमारी धन संपदा, हमारी सुक्षानती, ये सब जल जाएगी, ये भी तो हमारे खजाने है, असली सोना तो यही है, तो आज हम अपने जीवन से किसी एक बुराई का दहन अवस्य करेंगे, आप सब विचार कर लें, आप में अभीमान हो, उसका दहन कर दें आज, आप में क्रोध हो, उसका दहन कर दें, आप में धन की बहुत लालसा हो, उसका दहन कर दें, आप दूसरे के धन पर कटू नजर रखते हो, उसको जला दें आज, दूसरे के धन से आपके बच्चे सुकी नहीं हो पाएंगे, आप सुकी नहीं हो मैं आपको कहानी आद दिला दो सुदा मानें, शिरिकर्ष्ट का हिस्सा खालिया था जरासा, धरी दृता से गुजरना पड़ा पूरा जीवन, हम दुसरों के हिस्सा खाकर दनवान बनना चाहने के स्वपन देखते हों, बेलकुल अज्ञान है, इसलिए अपनी मेहनत की कमाई अपने भागी की कमाई ही सुखदाई है, हम दूसरे की कमाई पर नजर बिलकुल न रखें, कुमकरण मेगनात आदी के पुतले भी जलाये जाते हैं, कुमकरण तो आप जानते हैं, बहुत बड़े आलस की पहचान है, आलस भी मनुस को महन नहीं बनने देता, सफल नहीं होन मेगनात को एंकार का प्रतीक दिखाया जाता है, एंकार को हमें विदाई देनी है, आज संसार में कामवासना की आंधी चल रही है, और यही विकार सभी को दुख ही किये हुए है, इसी विकार के कारण कोट के सी बढ़ते जा रहे हैं, इसी विकार के कारण समाज से मानोता नस्थ होती जा रही है अनेक बुराईयों व्याप्त हो गई है इस विकार के कारण हम इस काम अगनी को जिसमें मनों साथ जल रहा है योग अगनी से जलाएंगे योग अगनी क्या है भगवान से अपना नाता जोड़ना है तो यही कि राम ने रावन का संधार किया राम का अवतार ही रावन वद और राक्ससों के वद के लिए हुआ था तो इस समय जो राम है परमपिता है वो भी अवतरित हुए हैं और हम सब को सत ग्यान दे रहे हैं ग्यान को बान भी कहा जाता है ग्यान के बानों से हम रावन क भीलारें को मारेंगे हम इसवरी एक ज़्वल होगा चिन्टाइँ होगी परनीन होगा अपना यूज कर के उससे सुवह को मोगत कर सकेंगे राजयोग ठाज जो परफिता है इसको राम भी कहते हैं जो तो जोती स्वरूप है, उससे जब हमारी बुद्धी लगेगी, तो उसकी शक्तियां हमें मिलेंगी, और हमें शक्ति आएंगी इन मनोविकारों को जीतने के लिए, तो संकल्प करें बस, कि रावन सत्रू है, महां दिखाया कि अब राम का सत्रू था, लेकिन रावन तो हम सब का सत्रू है, यह हमारे अंदर बैठकर हमारी श्यान्ती को, हमारी खुषी को, हमारे संबंधों को कड़वा करता है, श्यान्ती को, खुषी को नस्ट करता है, तो हम परमपिता से योग करेंगे, तो हमें ताकत आएगी इन सभी मनोविकारों को जीतने की, अबनी कर्वेंद को सितल करने की और तब हम विजय दस में मनाएंगे सच्छी अमारा जीवन खुशियों का बंदार बन जाएगा तो इस उंदर त्योहार की आप सब को बहुत-बहुत सुब कामना हैं आप आज किसी एक मनोविकार को संपोर्ण रूप से छोड़ने का द्रड संकल्प कर लें ओ आप स्यंति